Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो क्या आपके गार्डन में भी aloevera की जो हालत है वो कुछ इस तरीके की हो चुकी है? aloevera लगातार जो है वो पीला पड़ता जा रहा है इन गर्मियों के मौसम में और काफ़ी जो है वो ड्राई भी हो रहा है। तो आप इस aloevera के पौधे को कैसे हरा भरा कर सकते हैं और हरा भरा होने के बाद आपके aloevera का जो पौधा है वो बहुत ही खूबसूरत नज़र आएगा। तो ऐसे कुछ केयर टिप्स मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा जिससे आपका पौधा जो है इस कड़कती धूप के अंदर भी जो है वो बिल्कुल हरा भरा और सुंदर दिखाई देगा। तो ये मेरे कुछ और aloevera के प्लांट है और सभी की हालत जो है वो कुछ इस तरीके से हो चुकी है, ब्राउन हो चुकी है, पत्ते जो है वो पीले पड़ते जा रहे हैं, पतले होते जा रहे हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो मेरे पास काफ़ी aloevera के प्लांट हैं और अब मैं इनको जो है एकदम हेल्थी और जो ग्रीन है वो बनाने वाला हूं। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा वो मैं आपको बताता हूं। तो देखिए यहाँ पर भी कुछ aloevera के प्लांट जो है वो मेरे पास रखे हुए हैं। तो सभी aloevera के प्लांट को जो है वो ग्रीन और हेल्थी मैं आपको बना के दिखाऊंगा। तो सबसे पहला आपको क्या काम करना है कि देखिए काफ़ी जो aloevera के पत्ते हैं आपके नीचे से जो है वो सूख गए होंगे। तो जितने भी सूखे हुए पत्ते हैं उन सभी को जो है आपको रिमूव करना है। ये देखिए सारे पत्ते जो है आपको रिमूव कर देने हैं सूखे हुए, बिल्कुल जो ड्राई हो चुके हैं सूखे हुए, जो पीले पड़ गए हैं उनको नहीं, वो आ, हमारे जो है वो ग्रीन हो और हेल्थी जो है वो हो जाएंगे। तो मैं एक एक करके जितने भी मेरे पास aloevera के प्लांट हैं उन सभी के जो ड्राई लीफ है उनको मैं पूरी तरीके से जो है वो मैं रिमूव कर दूंगा। ये देखिए तो रिमूव करना ज़रूरी है। तो इसके जितने भी ड्राई लीफ थे ये देखिए नीचे पड़े हुए हैं, वो सारे के सारे जो है वो मैंने हटा दिए हैं। और देखिए इसके सूखे हुए पत्तों से मैंने बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र जो है वो बनाया था, जो गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र जो है वो माना जाता है। तो आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं कि कैसे मैंने उसको तैयार किया था और कैसे उसका जो इस्तेमाल है वो किया था aloevera के सूखे हुए पत्तों से। तो इसके जो पत्ते सूखे निकलेंगे वो वेस्ट आपके लिए नहीं होंगे, उसका भी इस्तेमाल जो है आप कर सकते हैं। तो ये देखिए जब आप ड्राई लीफ को हटा देते हैं तो मिट्टी के ऊपर जितने भी बेकार की चीज़ें हैं, पत्ते हैं, सूखे पत्ते हैं, तो उनको थोड़ी सी लेयर को थोड़ा सा एक तरह से गुड़ाई करना मैं कह सकता हूँ, लेकिन आप इसमें किसी टूल का इस्तेमाल ना करें। हाथों के ऊपर इसके ऊपर जो लेयर बनी है वो हाथों से ही आपको जो है वो हटा देनी है, क्योंकि देखिए एक छोटा सा गमला है और उसी के अंदर कितना बड़ा aloevera का प्लांट जो है वो लगा हुआ है। तो देखिए aloevera लगातार नीचे से जो है वो न्यू बेबी प्लांट इसमें लगातार निकलते रहते हैं। तो देखिए कितने सारे बेबी प्लांट जो है वो उसके अंदर बन गए हैं और सभी जो है वो लगातार बड़े हो गए हैं। तो ये मैंने जो पत्ते थे वो सारे के सारे जो है वो रिमूव कर दिए हैं। ये देखिए तो ये बेकार के पत्ते रिमूव कर दीजिए ऊपर से, क्योंकि पत्तों से क्या होता है कि प्लांट को जो है वो फंगस वगैरह लगने का जो डर है वो लगातार बना रहता है। अब देखिए आप, इसकी जो मिट्टी है वो बिल्कुल सूखी हुई है, क्योंकि मैं पानी कम देता हूँ और aloevera को जो है वो पानी की जो ज़रूरत होती है वो भी काफ़ी कम होती है। लेकिन गर्मी का मौसम आ चुका है तो थोड़ा सा वाटर रिक्वायरमेंट जो है वो बढ़ जाता है। जहाँ आप aloevera को एक वीक में पानी जो है वो डाल रहे थे तो आप कम से कम दो से तीन बार जो है आपको aloevera को जो है वो पानी डालना पड़ेगा। तो ये सूखे पत्ते हटाने के बाद, ऊपर से बेकार लेयर हटाने के बाद उसके अंदर जो है वो आप पानी डाल दीजिए। पानी डालना बहुत ज़रूरी है। वीक में तीन बार आप इसके अंदर पानी जो है वो डाल सकते हैं, ज़्यादा की इसको ज़रूरत नहीं होती है, वो भी गर्मियों के अंदर। सर्दियों सर्दियों में तो एक एक महीने तक भी इसको पानी मत डालो, दो दो महीने तक भी पानी मत डालो तो भी इसको जो है वो कुछ नहीं होता, क्योंकि इसकी पत्तियों में बहुत सारा जेल और वाटर स्टोर होता है, जिससे अपने आप को जो है वो सर्वाइव कर लेता है। तो पानी जो है वो लगातार हफ्ते में तीन दिन आप इसके अंदर जो है वो डाल सकते हैं। अब जो मोस्ट इम्पोर्टेंट काम आपको करना है, देखिए जो भी आपका aloevera का प्लांट है उसको शेड के नीचे रखना है और ऐसी जगह पे शेड के जगह रखना है कि जो दोपहर की एक बजे और दो बजे की जो सनलाइट पड़ती है ना, डायरेक्ट वाली, बिल्कुल सीधी जो लाइट पड़ती है, सूर्य की जो किरणें पड़ती है, वो इस पौधे पे नहीं पड़नी चाहिए। सुबह शाम की जो लाइट पड़ेगी वो इसके लिए काफ़ी हेल्पफुल जो है वो रहने वाली है। इससे क्या होगा कि आपके जो aloevera है वो बहुत ही जल्दी ग्रीन होने लगेंगे। वो रिजल्ट भी मैं आपको जो है वो शेयर करूंगा। तो देखिए ये मैंने एक शेड के नीचे रख दिया, यहाँ पर एक कूलर का स्टैंड था जिसके ऊपर मैंने थर्माकोल की शीट लगाकर मिट्टी भरी हुई है और उसके भी ऊपर मैं प्लांट जो है वो उगाता रहता हूँ। लेकिन अगर आपके पास ऐसा कोई जुगाड़ नहीं है तो आप इसको जो है वो ग्रीन नेट के नीचे रख दें। कुल मिला के बात यह है कि आपको जो है वो शे शेड में रख देना है। शेड में रख देंगे तो इसके जो पत्ते हैं वो लगातार ग्रीन होने लगेंगे और ये एक हेल्थी प्लांट जो है वो दोबारा आपका हो जाएगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान जो है आपको रखना चाहिए। अगर आप चाहें तो इसको दूसरे जो आपके पौधे हैं ना, जो बड़े प्लांट हैं, उनके नीचे शेड में भी रखा जा सकता है। तो एक तरह से मैं कह सकता हूँ कि जो बड़े पेड़ की छाया है उनकी वजह से जो है इनको डायरेक्ट सनलाइट नहीं लगेगी। पार्शल शेड में भी ये जो है वो ग्रीन होने शुरू हो जाएंगे। तो अब मिलते हैं एक नेक्स्ट अपडेट के साथ। वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। तो welcome करता हूं आपका करीबन सात से दस दिन के बाद। आप देखेंगे कि लगभग लगभग सात से दस दिन के बाद जो मेरे aloevera के पौधे के पत्ते जो हैं वो पीले पड़ गए थे, ब्राउन हो गए थे, अब आप नोटिस कर पाएंगे कि सारे के सारे पत्ते जो हैं वो ग्रीन होने लगे हैं, एक दो बचे हैं। तो ऑलमोस्ट हमारा जो प्लांट है aloevera का बहुत ही ब्यूटीफुल और हेल्थी जो है वो दिखाई देने लगा है। दूसरे प्लांट भी आपको मैं दिखाऊंगा जो मैंने शेड में रखे थे। शुरुआत में आपने देखे होंगे कैसे थे, बिल्कुल पीले पड़े हुए थे, ब्राउन हो गए थे, सूख चुके थे और बहुत ही बेकार जो है वो लग रहे थे। लेकिन अब आप नोटिस कर सकते हैं कि ये प्लांट जो है वो कितना हरा भरा और सुंदर जो है वो नज़र आ रहा है। तो इतनी कड़कती धूप के अंदर भी जो है हमारा aloevera का प्लांट जो है वो बहुत ही हेल्थी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सारे के सारे प्लांट जो है वो अपने कूलर वाले शेड के नीचे जो है वो रख दिया था, जो स्टैंड से मैंने बना के रखा है। और आप ये देख सकते हैं कि मोस्टली मोस्टली जो मेरे aloevera के प्लांट है वो सारे के सारे जो है वो ग्रीन होने लगे हैं, हेल्थी हो गए हैं और बहुत ही सुंदर जो है वो नज़र आ चुके हैं। ये देखिए कितने हेल्थी प्लांट जो है वो मुझे दिखाई दे रहे हैं। और देखिए अब आप नोटिस कर पाएंगे कि पहले जब ब्राउन हो गए थे, पीले पड़ रहे थे, तो पत्ते जो हैं वो पतले पतले हो गए थे, जेल भी उनके अंदर कम हो गया था। लेकिन अब जो है वो लगातार इनके अंदर जो जेल है वो भी बढ़ता जा रहा है। ये देखिए, और पत्तों का जो साइज है वो भी लगातार मोटा होता जा रहा है। तो बहुत ही हेल्थी aloevera जो है वो मेरे बन गए हैं। तो आप भी ये वाला तरीका जो है वो आजमा सकते हैं। aloevera को शेड में रखें, पार्शल शेड में रखें या ग्रीन नेट के नीचे रखें, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट से जो है उनको बचाएं। अगर आप ऐसा कर लेंगे तो आपके जो aloevera हैं वो पूरी तरीके से जो है वो दोबारा ग्रीन होने शुरू हो जाएंगे, कुछ इस तरीके से। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching my video and we will meet in next video.